आज हम देखते हैं उत्सर्जन तंत्र और उससे जुड़ी संरचनाएँ, है ना, excretory system and structure related to it. उत्सर्जन तंत्र और उससे जुड़ी जो संरचना है उसको देखेंगे। तो यहाँ पर हम देखते हैं उत्सर्जन तंत्र का पहले डायग्राम को देख लेते हैं। तो ये उत्सर्जन तंत्र हमारा जो उत्सर्जी तंत्र है उसको, है ना, जो ये उत्सर्जन तंत्र प्रमुख। तो इसमें उत्सर्जन तंत्र में देखेंगे आपके उदर गुहा के दोनों ओर, जो उदर गुहा है उसके दोनों ओर क्या पाया जाता है, सेम के बीच की तरह लाल रंग का ये जो वृक्क पाई जाती है, एक जोड़ी वृक्क है, ये वृक्क है हमारे उदर गुहा के दोनों सिरों में, ठीक। और वृक्क में वृक्क सिरा एक अन, अंदर आया है इसमें भी, और एक वृक्क धमनी इसमें आया है, एक वृक्क सिरा इसमें और एक वृक्क धमनी इसमें भी <coughs> आई है, <clears throat> ठीक है। वहाँ से एक नली जो आती है वृक्क से, वो है जो मूत्रवाहिनी होती है एक जोड़ी, और वो मूत्राशय में आ जाती है। तो जैसे जैसे रक्त इसमें आता है और यहाँ अति सूक्ष्म छनन होता है, है ना, तो यहाँ सूक्ष्म छनन के लिए इसके अंदर जो पाए जाते हैं उसको वृक्काणु या नेफ्रॉन जो कहते हैं, ठीक है। ये नेफ्रॉन क्या होता है, यहाँ पर वृक्क की शाखा ये है और एक वृक्काणु की नलिकाकार भाग ये वाला जो भाग है, तो और एक संग्राहक वाहिनी जो आती है। तो इसमें जैसे जैसे वृक्क धमनी की जो शाखा है बोमन संपुट या बोमन कैप्सूल जो कहते हैं, इस पर प्याले के समान है। यहाँ पर अति सूक्ष्म छनन होता है, यानी जो रक्त जो यहाँ पर जैसे ही गुजरता है तो हमारे रक्त में जो पाए जाने वाले अशुद्ध पदार्थ जो होते हैं, अपशिष्ट जो पदार्थ होते हैं, वो छन जाते हैं। जैसे यूरिया है, यूरिक अम्ल है, यहाँ पर छन जाता है, यानी उसके अणु छोटे होने के कारण वो छन जाता है। और रक्त में जो प्रोटीन के अणु है वो बड़े होते हैं, वो नहीं छन पाता, वो फिर से शिराओं के द्वारा हृदय तक भेज दी जाती है। और यहाँ पर जो छनन हुआ है वो ये जो वृक्काणु है, ये वृक्क के अंदर जो पाई जाती है नेफ्रॉन, इसकी इकाई है, तो वो नलिकाओं के द्वारा मूत्राशय में आकर इकट्ठा होते जाता है। तो यहाँ से ये थैलीनुमा संरचना है और समय समय पर मूत्र मार्ग के द्वारा इसको बाहर कर दिया जाता है। यहाँ पर कुछ जानकारी वाली जो देने वाली जो बात है, यहाँ पर क्या है, सामान्य वातावरण स्थिति में हमारे शरीर में से एक दिन में लगभग एक दशमलव पाँच लीटर मूत्र निकलता है। यदि वातावरण गर्म और शुष्क हो तो आपने अनुभव किया होगा कि वहाँ पर जो हमारी यूरिन की जो मात्रा है वो कम हो जाती है, ठीक है। अधिक मात्रा में पानी पीने से हमें कई बार यूरिन त्यागना पड़ता है। पानी के अलावा जो यूरिन है में कई अन्य अवयव भी होते हैं, इसलिए जो डॉक्टर जो है हम जैसे बीमार पड़ते हैं तो मूत्र और रक्त के अवयवों की जांच करवाने के लिए लिख देते हैं और उसमें कौन-कौन से अवयव जो बाहर आ रहे हैं, है ना। तो यहाँ पर क्या है, प्रत्येक दिन हमारे शरीर में भोजन से संबंधित कई जैविक प्रक्रियाएं चलती है।
है ना, जिससे कई पदार्थ का निर्माण व अपघटन होता है। इन पदार्थों में से नाइट्रोजन युक्त जो उत्सर्जी पदार्थ होता है उसमें प्रोटीन के अपघटन से बने मुख्य है जैसे यूरिया है, यूरिक अम्ल है, हमारे शरीर तंत्र से बाहर निकलते हैं। यानी ये हमारे लिए एक हानिकारक पदार्थ जो होता है वो शरीर से त्यागना पड़ता है, जो ये उत्सर्जन अंग के माध्यम से वो शरीर से बाहर निकलता है जी, है ना। तो इसी प्रकार ये मूत्र के रूप में भी बाहर निकलता है। <clears throat> हमारे शरीर में उत्सर्जन तंत्र के मुख्य अंग एक जोड़ी जो वृक्क है, ठीक है, जिसको आपको चित्र में दिखाया गया था, ये सेम के बीच की आकृति के और भूरे लाल रंग के होते हैं। ये पीठ की तरफ रीढ़ की हड्डी के अगल बगल यानी हमारे उदर गुहा में स्थित होती है, ठीक है। पूरे शरीर से होता हुआ रक्त हृदय में और हृदय से धमनियों द्वारा दोनों वृक्क में जब पहुंचता है तो शिरा द्वारा रक्त वृक्क से बाहर निकलता है। अगर हम धमनी और शिरा के रक्त में पाए जाने वाले अवयवों की कुल मात्रा का अध्ययन करेंगे तो पाएंगे कि शिरा में अवयवों की जो मात्रा है कुछ कम होती है। जैसे धमनी में यूरिया की मात्रा बहुत ज़्यादा होती है जिस जो शिरा में नहीं के बराबर होती है। यहाँ पर और जानकारी वाली जो बात है, एक वयस्क व्यक्ति में एक दिन में लगभग 170 लीटर रक्त वृक्क से होकर गुजरता है, जिसमें से शरीर में लगभग 1.5 लीटर मूत्र ही बनता है। शेष द्रव का अधिकांश जो भाग है पुनः रक्त वाहिनियों में अवशोषित होकर रक्त में ये बहता रहता है। ये हमारे जो उत्सर्जन तंत्र है, ठीक है, इसकी जो इकाई है ये नेफ्रॉन, जिसको वृक्काणु कहा जाता है। यहीं से जब रक्त जब गुजरता है तो यहीं पर जो उत्सर्जी पदार्थ होते हैं यूरिया, यूरिक अम्ल, वो हानिकारक उत्सर्जी पदार्थ है जो अति सूक्ष्म छनन होता है। तो इसकी इकाई का अति सूक्ष्म छनन ये जो बोमेन संपुट है, यानी हमारी जो नेफ्रॉन है उत्सर्जन तंत्र की इकाई है, इसी के द्वारा जो हानिकारक अपशिष्ट का छनन होता है रक्त में जो पाए जाने। तो मैंने पहले बताया कि जो हमारे जो छोटे अणु होते हैं वो अति सूक्ष्म छनन जो कहा जाता है वो छन जाते हैं और यूरिक अम्ल जो है और प्रोटीन और रक्त के अणु नहीं छन पाते, वो फिर से शिराओं के द्वारा हृदय में भेज दी जाती है। तो बाकी जो छने हुए वस्तु है वो पदार्थ है वो यहाँ पर आकर इकट्ठा होता है, जिसको मूत्र कहते हैं, है ना, वो मूत्र के रूप में बाहर निकलता है। तो हम अब देखेंगे हमारे जो वृक्क की जो इकाई है नेफ्रॉन, ये वाली जो नेफ्रॉन वाले भाग है उसकी कार्य और संरचना देखेंगे। क्या है उत्सर्जन अंग की जो इकाई है वो नेफ्रॉन है, है ना। तो हमने देखा कि फेफड़ों में कोशिकाओं के आर पार गैसीय आदान प्रदान होता है। इसी प्रकार हमारे वृक्क में कुछ बारीक नलियां हैं जिसके आसपास जो केशिकाओं के आर पर कई पदार्थों का निष्कासन होता है। हर वृक्क में लाखों ऐसी नलियां हैं जिसे वृक्काणु कहते हैं, जिसको नेफ्रॉन कहते हैं, ठीक है। तो एक विक्राणु, जो वृक्काणु है उसको नेफ्रॉन कहते हैं कि अगला सिरा कपनुमा आकृति का होता है, इसमें एक जिसको बोमेन संपुट कहा जाता है।
आपको दिखाया चित्र में, इसमें एक धमनी के कोशिकाओं का गुच्छा होता है। यहाँ से धमनी वृक्काणु के अन्य भागों में फैली होती है। ठीक है, इन भागों में शिरा भी होती है और शिरा और धमनी के बीच केशिकाओं का जाल नली के आसपास फैला होता है। रक्त में ये यूरिया है, कुछ लवण है, पानी, कुछ प्रोटीन पदार्थ प्रोटीनी जो पदार्थ है आदि का रक्त वाहिनियों से वृक्काणु के अग्रभाग में आ जाते हैं। जैसे जैसे पदार्थ जो है वृक्काणु के नली के आगे बढ़ता है, इसमें से कई पदार्थ रक्त की नलियों में फिर से अवशोषण हो जाता है। और कितनों पदार्थ अवशोषित होंगे यह इस पर निर्भर करता है कि इनकी मात्रा रक्त में कितनी है। वृक्काणु में से बहकर निकलने वाला पदार्थ मूत्र है, जो मूत्रवाहिनी से होता हुआ मूत्राशय में इकट्ठा होता है और मूत्राशय में जो मूत्र तथा तब तक इकट्ठा रहता है जब तक कि इसमें दाब बढ़ न जाए। मूत्र मार्ग से होता हुआ मूत्र हमारे शरीर से बाहर निकल जाता है और मूत्राशय पेशियाँ ऊतक से बनी संरचना है और तंत्रिका तंत्र के नियंत्रण में है यह। अतः आमतौर पर मूत्र की जो निकासी पर ऐच्छिक रूप से नियंत्रण संभव है। ठीक है, जो कई व्यक्ति में आप देखे होंगे जो किडनी है वो कार्य नहीं करता तो उसमें कृत्रिम अपोहन जो करता है या डायलिसिस है उसमें रखा जाता है उस व्यक्ति को। तो कृत्रिम वृक्क क्या है, मनुष्य में वृक्क खराब हो जाने जाए तो निष्कासित किए जाने वाले जैसे वर्ज्य पदार्थ की मात्रा शरीर में रक्त में सामान्य मात्रा से अधिक होने लगती है। ऐसी स्थिति में कृत्रिम रूप से शरीर से वर्ज्य पदार्थ को निकालने की व्यवस्था को कृत्रिम डायलिसिस या सामान्य रूप से हमारे शरीर से यही प्रक्रिया वृक्क होती है, है ना, तो उसको डायलिसिस कहते हैं। इसके लिए शरीर के एक धमनी के रक्त को एक डायलाइज़र मशीन जो कृत्रिम वृक्क के रूप में काम करता है बहाया जाता है, जिससे उसमें जो वर्ज्य पदार्थ है, अपशिष्ट पदार्थ है, वो रक्त से अलग हो जाते हैं तथा रक्त को पुनः शरीर के में जो शिराओं के माध्यम से भेज दिया जाता है। ठीक है, इसको डायलिसिस कहा जाता है, है ना। हमारे शरीर में जिन पदार्थों का निष्कासन होता है उसमें से कई पदार्थ अन्य जीवों के लिए आवश्यक है। ठीक है, तो जैसे यूरिया है, यूरिक अम्ल है, वो अन्य जीवों के लिए है। तो इसमें हम देखेंगे पौधों में जैविक प्रक्रियाएं, लाइफ प्रोसेस इन प्लांट।